हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Redmi Note 13 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन में अगर वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम आ रही है ना, तो सबसे पहले आपको ये कन्फर्मेशन करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट का रिचार्ज जो आप करवाते हैं ना, वो आपका कहीं खत्म तो नहीं हो गया है। कई बार ऐसा होता है ना कि फ़ोन के इंटरनेट का रिचार्ज खत्म हो जाता है, जिसके कारण वीडियो कॉलिंग में प्रॉब्लम आती है, ठीक है ना। आपको सबसे पहले ये कन्फर्मेशन करनी है। और देखिए, अगर आप किसी के पास वीडियो कॉलिंग कर रहे हैं तो आपके मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट और जिसके पास आप वीडियो कॉलिंग कर रहे हैं उस अदर पर्सन का इंटरनेट दोनों का चालू रहना चाहिए, ठीक है ना, तभी वीडियो कॉलिंग पॉसिबल हो पाती है। अब देखिए, आपको मैं कुछ और भी सॉल्यूशन बताता हूँ। देखिए दोस्तों, आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को एक बार रीसेट करना है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन की जो नेटवर्क सेटिंग होती है, कभी कभार ये प्रॉपरली ठीक तरीके से काम नहीं करती है, जिसके कारण हमारे मोबाइल फ़ोन में वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन का ना सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च आइकन का ऑप्शन आपको टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। तो आपको नीचे रीसेट का ये ऑप्शन शो होगा, रीसेट पे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा, रीसेट पे आपको टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको ये सबसे ऊपर reset wifi mobile and Bluetooth पे टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे अपने फ़ोन का स्क्रीन लॉक एंटर करना है, ठीक है। इसके बाद आपको इसे राइट क्लिक करना है। आपका जो है नेक्स्ट पेज में रीसेट सेटिंग का ये ऑप्शन फिर से टैप करना है। तो आपका जो है यहाँ पे लिखा हुआ आएगा network setting have been reset. इस तरीके से आपको मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, जिससे आपके फोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि आपके मोबाइल फोन का ये जो मोबाइल फ़ोन का ये जो कॉलिंग का ऐप होता है ना, इस कॉलिंग के ऐप को रीसेट करना है, यानी कि इसका डेटा क्लियर करना है। कैसे? देखिए, आपको इस कॉलिंग के ऐप को उंगली से दबा के रखना है। आपका एक छोटा सा पेज ओपन होगा, इसमें आपको ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलेगा, या फिर सर्कल के अंदर सर्कल के अंदर जो आई बटन है इसे आपको टैप करना है। इन दोनों में से एक टैप करेंगे तो आपका ये ऐप इन्फो का पेज ओपन होगा। इसमें आपको नीचे स्टोरेज एंड कैच का ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, पहले आपको क्लियर कैच पे टैप करना है, इसके बाद क्लियर स्टोरेज पे टैप करना है। तो आपका एक पेज आएगा डिलीट ऐप डेटा का, इसमें आपको डिलीट पे टैप करना है। आपका नीचे यूजर डेटा और ये कैच, इन दोनों के सामने वाला डेटा आपका ये जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको ये कॉलिंग का ऐप रीसेट करना है, जिससे आपके फोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको जो है ना अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का ना जो सॉफ्टवेयर है उसे आपको अपडेट कर लेना है। अगर आपके मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है तो उसे अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करना है। मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा कि आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको जितने प्रोसेस बताए सारे आपको यूज़ करने, तो इससे आपके फ़ोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।